काली 14 को नरक 14 या रूप 14 के नाम से भी जाना जाता है इस दिन देवी काली की पूजा हर किसी को करनी चाहिए साथ ही कुछ संसकार भी इस दिन निभाने चाहिए माना जाता है कि काली 14 पर यदी मनुश्य सूर्योदय के पूर्व उचकर सरसों का उप्टन लगा कर सनान करता है तो उसके सभी रोग, पाप और कष्ट दूर हो जाते है ऐसा करने वाले मनुश्य को स्वर्ग की प्राप्ती होती है और समस्त सांसारिक कष्ट दूर होते है कुछ पुराणों में यह भी लिखा गया है कि इस दिन उप्टन लगाने से स्वांदर्य की प्राप्ती होती है तरसल चतुर दशी का पर्व यमराज के निमित मनाया जाता है इस दिन नर्क चतुर दशी भी होती है और इस दिन रात में यमका दिया निकालने का भी विधान होता है माना जाता है कि काली चौदस के दिन यदि मनुश्य खाने पीने के बाद रात में यमका दिया तक्षिन दिशा में घर के बहार निकालता है तो उसके और उसके परिवार पर से अकाल मृत्यू का भई दूर हो जाता है लेकिन इस दिन एक और परव होता है काली पूजन का इस दिन मा काली के जन्मदिन के रूप में भी मनाया जाता है यही कारण है कि इस दिन को काली जौदश्ट कहा जाता है और इस दिन देवी की पुजा से शत्रु भई, रोग, अन्य तरह के सांसारिक कश्ट दूर होते है साथ ही इस दिन काली पुजा करने से जादू टोना, बेरोजगारी, पिमारी, शनी दुश, कर्ज, बिजनेस में हानी आदी की समस्याओं से भी मुक्ती मिलती है अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान, BRG News आपके मोबाइल स्क्रीन पर, आज ही BRG News की मोबाइल एब, Google Play Store और App Store से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें